नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 2 अक्टूबर शाम सात बजे राजस्थान की खास खबरें। राजस्थान के सीनियर आईएएस और कोटा संभागीय आयुक्त के ठिकानों पर भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीमों ने रेड की है। आयुक्त राजेंद्र विजय के कोटा में दो और जयपुर के एक ठिकाने पर सर्च की जा रही है। वहीं दौसा में उनके पैतृक घर को फिलहाल सील किया गया है। आईएएस के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति की शिकायतें हैं। एजेंसी लंबे समय से विजय पर नजर रख रही थी। एसीबी ने मंगलवार को कोर्ट में अपनी जांच रिपोर्ट और शिकायत को रखा, जिसके आधार पर कोर्ट ने सर्च के आदेश दिए। आज सुबह करीब साढ़े छह बजे से राजेंद्र विजय के चार ठिकानों पर एसीबी ने सर्च करना शुरू किया। इसकी मॉनिटरिंग एसीबी मुख्यालय में की जा रही है। राजेंद्र विजय को आठ दिन पहले कोटा संभागीय आयुक्त बनाया गया है या उनके सरकारी आवास और ऑफिस की तलाशी ली जा रही है। राजस्थान हाईकोर्ट की जयपुर बेंच ने फुटपाथ और सड़क के किनारे रह रहे बच्चों को लेकर स्वयं प्रेरित प्रसंज्ञान लिया है। जस्टिस अनूप की अदालत ने मीडिया रिपोर्ट के आधार पर प्रसंज्ञान लेते हुए कहा कि बच्चों के अधिकारों की रक्षा करना सिर्फ कानूनी ही नहीं बल्कि नैतिक दायित्व भी है। दरअसल अदालत ने पिछले सप्ताह मीडिया में प्रकाशित एक खबर पर यह प्रसंज्ञान लिया है। खबर के अनुसार सड़क किनारे रह रही एक विधवा महिला ने अपनी दो बेटियों और दो बेटों की सुरक्षा के लिए बाल कल्याण समिति से गुहार लगाई थी, जिसमें उसने कहा था कि मेरी दो बेटियां बड़ी हो रही हैं, उनके साथ मुझे किसी अनहोनी की चिंता सताती है, इसलिए चारों बच्चों को सरकार द्वारा संचालित किसी गृह में रखवा दिया जाए। लेकिन एक महीने बाद भी महिला के प्रार्थना पत्र पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। अदालत ने केंद्र व राज्य सरकार को नोटिस जारी करते हुए निर्देशित किया कि वे कानूनी प्रावधानों के अनुसार फुटपाथ पर तंबू में रहने वाले बच्चों और महिला की उचित देखभाल, सुरक्षा की ओर ध्यान दें। सीकर पुलिस ने हनी ट्रैप गैंग के सात लोगों को गिरफ्तार किया है। सभी आपस में रिश्तेदार और परिचित हैं। पुलिस ने कांस्टेबल को बोगस ग्राहक बनाकर भेजा। इसके बाद आरोपियों को पकड़ा गया। वारदात के दौरान काम में ली गई गाड़ी भी बरामद की है। एसपी भुवन भूषण यादव ने बताया कि बरकत अली निवासी मुंडवाड़ा ने सदर थाने में रिपोर्ट दी थी, जिसके बाद 22 वर्षीय शंकरलाल बावरिया निवासी मुंडवाड़ा, 25 वर्षीय ममता बावरिया निवासी निमका थाना, 19 वर्षीय बबली बावरिया निवासी कोटपुतली, 21 वर्षीय अजीत कुमार बावरिया, 38 वर्षीय गणेश उर्फ डूंगरिया बावरिया, 19 वर्षीय रामकिरण बावरिया और 20 वर्षीय कृष्ण उर्फ टमका को गिरफ्तार किया है। गैंग से जुड़ी महिलाएं पीड़ितों से बातचीत करके अपने जाल में फंसाती हैं और फिर मिलने के लिए खाटू श्याम जी के पास बुलाती हैं और वहां मारपीट करके उन्हें लूट लेते हैं, डरा धमकाकर पैसे भी वसूलते हैं।
महाराष्ट्र मेडिकल काउंसिल की डॉक्टर वैष्णवी बलीराम के रजिस्ट्रेशन नंबर से 20 जुलाई 2022 को फर्जी सर्टिफिकेट बनाने का आरोपी डॉक्टर देवेंद्र नेहरा सोमवार तक बाड़मेर में जिला अस्पताल में ड्यूटी पर रहा। मीडिया में खुलासे के बाद वह जिला अस्पताल से गायब हो गया। मेडिकल कॉलेज बाड़मेर में जूनियर रेजिडेंट पद पर कार्यरत डॉक्टर देवेंद्र नेहरा कार्यरत था। अस्पताल के सर्जरी विभाग में कार्यरत डॉक्टर नेहरा भास्कर मीडिया में खुलासे के बाद जिला अस्पताल से बिना बताए गायब हो गया। बता दें कि डॉक्टर देवेंद्र नेहरा ने 21 जून 2024 को एमबीबीएस के लिए आरएमसी से रजिस्ट्रेशन करवाया था। इसने महाराष्ट्र मेडिकल काउंसिल के डॉक्टर वैष्णवी बलिराम के रजिस्ट्रेशन नंबर से 20 जुलाई 2022 को फर्जी सर्टिफिकेट बनाया। अस्पताल अधीक्षक डॉक्टर बीएल मसूरिया ने बताया कि 16 अगस्त 2024 के जीआर भर्ती में डॉक्टर नेहरा का चयन हुआ था। 20 अगस्त को कॉलेज में उसे ज्वाइनिंग दी गई थी। धौलपुर शहर में चिटफंड के नाम पर लोगों से 80 लाख रुपए की ठगी करने का मामला सामने आया है। ठगे गए लोगों ने एसपी ऑफिस पहुंचकर एसपी सुमित मेरड़ा को शिकायती पत्र सौंपा है, जिस पत्र के जरिए पीड़ितों ने ठगी के आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई कर उनका पैसा वापस दिलाने की मांग की है। शिकायती पत्र के माध्यम से ठगे गए लोगों ने बताया कि उनके साथ कैला कॉलोनी जेल रोड निवासी मोहम्मद समीर उर्फ पप्पू हुसैन, यामीन, मोहम्मद सकीर उर्फ कन्हैया व लियाकत हुसैन द्वारा करीब 80 लाख रुपए की चिटफंड धोखाधड़ी उनसे की गई है। पत्र में बताया गया है कि चिटफंडियों ने पीड़ितों से रुपए जमा कराते वक्त कहा था कि वह फाइनेंस कंपनी के जरिए पीड़ित लोगों का पैसा दोगुना कर वापस दिया जाएगा। लोग चिटफंड कंपनी में रुपए जमा कराते रहे, बाद में आरोपी भाग गए। धौलपुर जिले की कोतवाली थाना पुलिस ने उत्तर प्रदेश के आगरा जिले के फतेहाबाद थाना क्षेत्र से अपहरण कर लाए गए एक युवक को मुक्त करा दिया है। थाना प्रभारी प्रेमेंद्र रावत ने बताया कि कोतवाली पुलिस मध्य प्रदेश बॉर्डर पर गश्त कर रही थी। इस दौरान गश्त कर रहे एएसआई गिरवर सिंह को मध्य प्रदेश की ओर से बीहड़ों से एक युवक के चिल्लाने की आवाज आई। मौके पर पहुंची पुलिस को बीहड़ में एक युवक बदहवास हालात में मिला, जिसने अपने अपहरण की जानकारी दी। अपहरण की जानकारी मिलने पर पुलिस ने बदमाशों की तलाश के लिए दबिश भी दी, लेकिन पुलिस को देखकर बदमाश भाग निकले। कोतवाली पुलिस ने उत्तर प्रदेश के आगरा जिले की फतेहाबाद थाना पुलिस को सूचना दी है। पुलिस द्वारा मुक्त कराए गए युवक सर्वेश कुमार निवासी पुंठपुरा कल्याणपुर थाना फतेहाबाद जिला आगरा के 26 सितंबर को गुमशुदगी दर्ज करवाई गई थी।
सीकर की सदर थाना पुलिस और जिला विशेष पुलिस ने ऑनलाइन गेमिंग पर सट्टा लगाते चार आरोपियों 25 वर्षीय विक्रम सिंह भाटी निवासी बहुधाम, 22 वर्षीय सुरेंद्र कुमार निवासी नेतड़वास, 28 वर्षीय प्रकाश सारण निवासी खुड़ी खारी और 26 वर्षीय दिनेश कुमार निवासी बहुधाम को गिरफ्तार किया है। पुलिस आरोपियों से पूछताछ कर रही है। थानाधिकारी इंद्राज मरोडिया के अनुसार जिला विशेष पुलिस से मिली सूचना के आधार पर पुलिस थाने की टीम जिला विशेष पुलिस टीम के कांस्टेबल हरीश कुमार के साथ मारुति रेजिडेंसी पालवास रोड पर पहुंची। यहां एक फ्लैट में दबिश दी गई तो वहां चार आदमी ऑनलाइन गेमिंग पर सट्टा लगा रहे थे। इनके पास से पुलिस ने दो लैपटॉप, एक टैबलेट और तेरह मोबाइल जब्त किए हैं। इसके साथ ही आठ हिसाब की डायरियां मिली हैं, जिनमें लाखों रुपए का हिसाब मिला है। राजस्थान लोक सेवा आयोग की ओर से पुरातत्व एवं संग्रहालय विभाग के लिए 19 जून को आयोजित संग्रहालय अध्यक्ष एग्जाम 2023 तथा खोज एवं उत्खनन अधिकारी एग्जाम 2023 की मॉडल आंसर की आयोग की वेबसाइट पर जारी कर दी गई है। यदि किसी अभ्यर्थी को इन मॉडल उत्तर कुंजियों पर कोई आपत्ति हो तो निर्धारित शुल्क के साथ 5 अक्टूबर से 7 अक्टूबर रात्रि 12 बजे तक अपनी आपत्ति ऑनलाइन दर्ज करवा सकता है। मुख्य परीक्षा नियंत्रक आशुतोष गुप्ता ने बताया कि आपत्ति आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध मॉडल प्रश्न पत्रों के क्रमानुसार ही प्रविष्ट करनी होंगी। इन परीक्षाओं के मॉडल प्रश्न पत्र आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध हैं। आपत्ति प्रामाणिक पुस्तकों के प्रमाण सहित ऑनलाइन ही प्रविष्ट करें। वांछित प्रमाण संलग्न नहीं होने की स्थिति में आपत्तियों पर विचार नहीं किया जाएगा। बांसवाड़ा जिले के खमीरा थाना क्षेत्र में एक व्यापारी ने खुद की ही अपहरण की मनगढ़ंत झूठी कहानी रचकर पत्नी से एक लाख की फिरौती मांगी। दरअसल थाने में व्यापारी जितेंद्र जैन की पत्नी वर्षा जैन ने 28 सितंबर को पति की गुमशुदगी दर्ज करवाई। रिपोर्ट में बताया कि पति का कोई अपहरण कर ले गया है और एक लाख रुपए फिरौती मांगी है। व्यापारी ने स्वयं पत्नी को कॉल कर बताया कि उसे जंगल में बंधक बनाकर रखा हुआ है। पुलिस ने तुरंत एक्शन लेते हुए मोबाइल नंबर ट्रेस कर टीम को भोपाल भेजा। जब पुलिस लोकेशन के आधार पर पहुंची तो व्यापारी भोपाल के होटल में आराम फरमा रहा था। पुलिस व्यापारी को दस्तयाब कर खमीरा थाने लाई और पूछताछ की तो उसने बताया कि लोगों को उधार चुकाने के लिए खुद ने अपहरण की यह साजिश रची। अजमेर में नीट की तैयारी कर रही छात्रा से रेप का मामला सामने आया है। पीड़िता ने एक युवक पर शादी का झांसा देकर छह महीने तक रेप करने का आरोप लगाया है। कोतवाली थाना पुलिस के अनुसार पीड़िता ने बताया कि उसे इंस्टाग्राम पर नवंबर 2023 में एक युवक ने फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी थी।
आरोपी ने मैसेज कर कहा कि उसका भाई टीचर है और वह उसे बॉटनी के नोट्स दिलवा देगा। पीड़िता नीट की तैयारी कर रही थी। उसने जरूरत नहीं होने पर मना कर दिया, लेकिन आरोपी ने नोट्स लेने के लिए दबाव डाला। वह आरोपी से नोट्स लेने उसके कमरे पर चली गई तो उसने जबरन रेप किया। आरोपी उसके बाद कई बार घर आया और उसकी मां से भी मिला था। करीब छह महीने तक आरोपी ने उसे शादी का झांसा देकर रेप किया। शादी का दबाव बनाने पर ब्लॉक कर दिया। पुलिस मामले की जांच कर रही है।